हेलो दोस्तों, online form में आपका स्वागत है। Rajendra Prasad central agriculture university lower divisional clerk और जूनियर अकाउंट क्लर्क का शॉर्ट लिस्ट जारी कर दिया गया था दोस्तों, और आपका एग्जाम डेट भी जारी कर दिया गया था और आपका एग्जाम डेट जो है नज़दीक आ चुका है, सात अगस्त और आठ अगस्त को आपका एग्जाम था। ठीक है दोस्तों, अब बात करेंगे दोस्तों कि सात और आठ अगस्त को आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाने होंगे। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इसके बारे में बताने वाले हैं। इसके अलावा एग्जाम देने से जाने से पहले कुछ बातें आपको जानना जरूरी है, उसके बारे में भी बात करने वाले हैं दोस्तों। और इसके अलावा आपके एग्जाम में क्या माइनस मार्किंग रहने वाले हैं और आपका सिलेबस क्या था एक नज़र में वो भी देख लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि rpcau से संबंधित आपको पल पल की अपडेट मिलती रहे। चलिए दोस्तों देखते हैं। देखिए हम जो है अभी एग्जाम पैटर्न की बात करेंगे, सिलेबस की बात करेंगे। लोअर डिविजनल क्लर्क का जो पैटर्न था, जनरल नॉलेज का ऑफलाइन एग्जाम होना है, O M R based M C Q होगा। ठीक है दोस्तों, और ये जो है medium of examination as opted by the application, यानी एप्लीकेशन में आप जो मीडियम दिए हैं उसी मीडियम में एग्जाम होंगे। ठीक है दोस्तों, और ये कुल क्वेश्चन 50 नंबर के 50 क्वेश्चन होंगे। ठीक है दोस्तों, इसके बाद लोअर डिविजनल क्लर्क की बात करें लैंग्वेज की, तो लैंग्वेज में आपको ये भी offline O M R based M C Q होगा और ये हिंदी, चाहे आप कोई भी लैंग्वेज चूज किए हों आपको सिर्फ हिंदी ही मिलेगा। ये 50 क्वेश्चन 100 नंबर के होंगे। ठीक है दोस्तों, यानी 50 प्रश्न, हर प्रश्न 2 नंबर का, यानी 100 नंबर का ये प्रश्न होंगे। ठीक है, और इसके बाद एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करें दोस्तों तो offline O M R based M C Q होगा। ये भी ऑप्टेड बाय द एप्लीकेशन, यानी एप्लीकेशन में आप जो दिए हैं मीडियम एग्जामिनेशन का उस मीडियम में मिलेगा। आप इंग्लिश चूज किए हैं तो इंग्लिश और हिंदी चूज किए हैं तो हिंदी। ठीक है दोस्तों, जब आपको चूज करने के लिए ऑप्शन दिया गया था हिंदी या इंग्लिश, उसमें जो भी चूज किए हैं उसी भाषा में ये आपको मिलेगा। और ये 100 क्वेश्चन 100 प्रश्न होगा और 100 नंबर का होगा। कुल मिलाकर ढाई सौ प्रश्न, सॉरी ढाई सौ नंबर होगा और 200 प्रश्न होंगे। ठीक है दोस्तों, जिसमें हिंदी आपको 50 होगा लेकिन 100 नंबर का हिंदी होगा, हर प्रश्न 2 नंबर के होंगे। अब बात करेंगे दोस्तों जूनियर अकाउंट क्लर्क यानी जे ए सी का, लगभग सेम टू सेम है जनरल नॉलेज, वही है 50। ठीक है, लैंग्वेज की बात करें हिंदी ओनली, यानी आपको आप कोई भी भाषा चूज किए हैं आपको हिंदी में ही होगा देना होगा, 50 प्रश्न होंगे 100 नंबर का। और एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, ये भी offline O M R based M C Q होगा, इसमें भी आपको 100 नंबर होगा, आ, 100 क्वेश्चन होंगे। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं कि माइनस मार्किंग क्या होगा, निगेटिव क्या होगा और कैसे होगा। ठीक है, चलिए तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, the instruction given on the question booklet and OMR sheet should be read carefully. All the entries in the question booklet and OMR sheet should be carefully filled with a black and blue ball pen point. यानी आप लोगों को जो भी इंस्ट्रक्शन क्वेश्चन बुकलेट या ओएमआर सीट पर दिया रहेगा उसको केयरफुली यानी ध्यान से पढ़ना होगा और उस पर जो भी निर्देश दिए होंगे आपको ध्यान से ब्लैक या ब्लू बॉल पॉइंट पेन से भरना है, यानी आपको ब्लैक या ब्लू पेन लेकर जाना जरूरी है। दूसरा मीडियम की बात करें दोस्तों, medium of the written examination will be only one opted by the applicant except for the language paper which will be Hindi only for both. ठीक है दोस्तों, यानी LDC and JC post, यानी आपका जो लैंग्वेज होगा वो सिर्फ और सिर्फ हिंदी में होगा, चाहे आप भाषा कोई भी चूज किए हैं। इसके बाद आप जो लैंग्वेज चूज किए थे, जो आपको लास्ट में फॉर्म भरने के लिए दिया था कि आप किस भाषा में एग्जाम देने चाहते हैं, तो आपको हिंदी को छोड़कर बाकी मैथ और जनरल नॉलेज सारे के सारे आपके जो भाषा चूज किए हैं उस भाषा में आएगा। तीसरी चीज के बारे में बात करें दोस्तों, the question paper booklet will consist of 200 multiple choice question MCQ in 3 section which are follow, यानी 3 सेक्शन में आपको 200 क्वेश्चन मिलेंगे क्वेश्चन पेपर बुकलेट में। ठीक है दोस्तों, जनरल नॉलेज के 50 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक प्रश्न 1 नंबर का होगा। लैंग्वेज पेपर की बात करें तो यह सिर्फ और सिर्फ हिंदी में होगा और ये 50 क्वेश्चन होगा। ठीक है दोस्तों, और हर क्वेश्चन आपका 2 मार्क्स का होगा, यानी लैंग्वेज जो हिंदी पेपर है 100 नंबर का होगा। अर्थमेटिक की बात करें दोस्तों तो ये जो है 100 क्वेश्चन 100 नंबर के होंगे। इस तरह 3 जो है सेक्शन में आपका पेपर दिया रहेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, आपको जो है यहाँ पर एक चीज ध्यान देना है, ओ एम आर भरते समय आप लोग इस चीज को ध्यान दीजिएगा, ये करेक्ट मेथड है, इस मेथड से आप लोग भरिएगा, यानी आपका जो आंसर सही होगा उसको इस तरह भरना होगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे देखिए ये सारा रॉन्ग मेथड दिया है, ऐसे रॉन्ग मेथड का उपयोग नहीं कीजिएगा। इस तरह ट्रिक लगाने वाला या फिर कट करने वाला या फिर आधा भरने वाला या फिर बीच का सिर्फ भरने वाला या फिर दो दो भरने वाला, ऐसा यदि आप करते हैं तो पहली बात आपको बता दें यहाँ पर क्लियर क्लियर नीचे यहाँ पर दिया भी है, आपको भी दिखा देते हैं। देखिए अब नेगेटिव मार्किंग का थोड़ा बात कर लेते हैं, इसके बाद इसके बारे में बात करेंगे कि आप कैसे गलत भरेंगे तो आपका नंबर किस तरह कटेगा। ठीक है, चलिए नेगेटिव मार्किंग की बात करते हैं दोस्तों। तो there will be negative mark will for wrong answer in the written examination, negative mark will be half of the marks allotted to correct answer and mention at point above. For example if marks for correct answer is 2 then the negative marks for wrong answer will be 1। यानी आप यदि 2 क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका 1 मार्क्स काट लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, यानी आपका 50 परसेंट माइनस मार्किंग है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है, माइनस मार्किंग बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ तक कि रेलवे में भी वन बाई थ्री का माइनस मार्किंग होता है, लेकिन इसमें उससे भी बहुत ज़्यादा माइनस मार्किंग है। इसलिए आप लोग जो भी क्वेश्चन टच करें वो क्वेश्चन लगभग हंड्रेड हंड्रेड परसेंट सही होना चाहिए। लास्ट में आप लोग दस पाँच क्वेश्चन इस तरह ले सकते हैं अपने जो है फिफ्टी फिफ्टी पर, ठीक है दोस्तों। लेकिन कोशिश आपकी ये रहनी चाहिए, खास तौर से हिंदी में ध्यान देना होगा दोस्तों। हिंदी का जो है आपको जो भी होगा आप हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सही आएगा तभी मारिएगा, क्योंकि माइनस मार्किंग बहुत ज़्यादा है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। दूसरी बात दोस्तों, हिंदी का जो है मैं एक आप लोगों को पीडीएफ उपलब्ध कराने वाला हूं, जो लोग आ, मेरा सेट लिए हैं उन लोगों के लिए उपलब्ध होगा कि उस पीडीएफ में आप लोगों को रिवीजन पॉइंट में करके लगभग 50-60 ऐसे करके रिवीजन पॉइंट बीस पच्चीस पेज में करके मैं आप लोगों को दे दूंगा, आप लोग उसको पढ़ लीजिएगा, उसमें से ज़्यादा क्वेश्चन टच कर जाएगा जहां तक मुझे उम्मीद है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बात करते हैं, आप लोग गलत मेथड से यदि मारते हैं तो क्या होगा। देखिए मल्टीपल डार्कनेस, यानी आप एक दो तीन ठो ऑप्शन जो है रंग देते हैं, जैसे ए बी सी में ए बी दो ठो रंग दिए, तब आपका जो है नॉट आंसर माना जाएगा, यानी आपको ना ही कोई मार्क्स मिलेगा ना ही आपका मार्क्स कटेगा, ठीक है। इसके बाद दिया है कि आप जो है इरेज करते हैं, काटते हैं, ऐसा कुछ करते हैं तो भी आप उसको इरेज नहीं कर सकते हैं, ऐसा करने पर आपको जो है ऐसा अलाउड नहीं है ओ एम आर सीट में, ठीक है दोस्तों। ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी होगी। अब बात करेंगे दोस्तों कि क्या-क्या लेकर हमको जाना होगा एग्जाम के लिए, ठीक है। एग्जाम में जाते समय हमें क्या-क्या चीज़ें साथ में लेकर जाना होगा, तो चलिए उस पर बात करते हैं। आपको आपके एडमिट कार्ड में ही दिया हुआ है, ध्यान से पढ़ लीजिएगा। This admit card must be presented on the day of written examination for verification along with at least one original not photocopy अथवा scanned copy valid photo identification card, for example voter ID, Aadhaar card, driving licence, passport in original. कहने का मतलब दोस्तों कि आप लोग अपना एडमिट कार्ड तो ले ही जाइएगा, साथ में आपको एक ओरिजिनल आइडेंटिफिकेशन करने के लिए वैलिड फोटो आइडेंटिफिकेशन कार्ड होना चाहिए। वो वोटर आईडी कार्ड हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, पासपोर्ट हो सकता है। और ये या ये चीज़ ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप फोटो कॉपी या स्कैनर कॉपी लेकर नहीं जाना है, बल्कि आपका voter ID card, Aadhaar card, driving licence या पासपोर्ट, इनमें से जो भी आपके पास है ओरिजिनल होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। इसके बाद दूसरा चीज़, use of face mask is mandatory for an applicant. आपको फेस मास्क लेकर जाना है, यानी जिसको बोलते हैं हम लोग फेस मास्क, यानी मास्क, ठीक है दोस्तों, जो हम लोग मास्क लगाते हैं, ठीक है, ये मास्क आपको एक ठो लेकर जाना बहुत जरूरी है, ठीक है। अगला है it is also mandatory for a candidate to bring his her on A four size exam board exam pad. Candidate are inform that they should make sure nothing should be written on their exam board. यानी आपको अपने साथ ए फोर साइज का एक एग्जाम बोर्ड या एग्जाम पैड लेकर जाना होगा जिस पर कोई चीज़ लिखा नहीं होना चाहिए, साफ होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, ठीक है दोस्तों, वो आपको साथ में लेकर जाना होगा, ठीक है। उसका भी मैं फोटो आपको दिखा रहा हूँ। है, ये है एग्जाम पैड, ठीक है, ये ऐसा एग्जाम पैड आपको लेकर जाना होगा। ये भी एग्जाम पैड मैं पिछले एग्जाम में जो एस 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 का एग्जाम था उसको मैं देने गया था तो मुझे वहाँ पर ख़रीदना पड़ा था क्योंकि मैं लेकर अपने साथ में नहीं गया था। और ये एग्जाम पैड नॉर्मली आपको थर्टी रुपये यानी तीस रुपये में मिलता है, लेकिन वहाँ पर पचास से साठ रुपये में बिकता है, ठीक है दोस्तों, पचास से साठ रुपये में। तो आप लोग दोगुना पैसा देने की जगह एक एग्जाम पैड अपने साथ लेकर जाइएगा। ये छोटा भी है और फिर भी ये पचास रुपये का मिलता है और इससे बड़ा यहाँ पर पचास रुपये का अच्छा वाला मिल जाएगा। तो मैंने पिछली बार गया था तो ख़रीदा था, तो आप लोग इसका ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बात करते हैं और क्या लेकर जाना है। अब दोस्तों एग्जाम पैड हो गया, इसके बाद बात करेंगे दोस्तों this admit card is valid only in the candidate photograph and signature image are legible. इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि आपके एडमिट कार्ड पर क्लियर साफ एकदम फोटोग्राफ और सिग्नेचर का साफ इमेज आया हुआ है, तभी आपका एडमिट कार्ड वैलिड होगा, नहीं तो वैलिड नहीं माना जाएगा। To ensure this print the hall ticket on a A four size paper using a laser printer preferably a colour photo printer. यदि आप जो है hall ticket A four size में जो है एडमिट कार्ड को प्रिंट कराइएगा और साथ में यदि कलर फोटो प्रिंट हो जाए तो और भी अच्छा रहेगा, ठीक है दोस्तों। अथवा लेजर प्रिंटर से ए फोर साइज में आप लोग जो है एडमिट कार्ड का फोटोग्राफ और सिग्नेचर इमेज दिखना चाहिए साफ साफ, तब आप प्रिंट कराइएगा, ठीक है दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगला पांचवा पॉइंट इसमें जो है दोस्तों कि the candidate shall have a bring blue black ball point pen only use for pencil अथवा any other means in strictly prohibited. यानी आपको जो है ब्लू अथवा ब्लैक पेन ही यूज करना है, इसके अलावा पेंसिल वगैरह यूज करते हैं तो पूरी तरह बैन है, गलत हो जाएगा, आपका जांच ही नहीं होगा, इसलिए आप लोग ब्लू या ब्लैक पेन साथ में लेकर जाएंगे। अगली बात करें दोस्तों, no candidate will be allowed appear for written examination after the reporting time, so all candidate are advised to report to the to the venue strictly in compliance With the reporting time mention above no entry will be permitted after nine thirty A M, यानी साढ़े नौ बजे के बाद आपका एंट्री नहीं होगा। तो आप लोग अपने टाइम से चले जाएं, इसलिए एडवाइस दिया जाता है कि आप लोग पहले से ही वहां पर जाकर देख लें, वहां पर जाने के लिए तैयार रहें। किसी भी स्थिति में आपको साढ़े नौ बजे के बाद एंट्री नहीं करने दिया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो साढ़े नौ बजे से पहले पहले वहाँ पर हाजिर हो जाएं, आप लोग पहुँच जाएं, ठीक है, रिपोर्टिंग टाइम से पहले पहले। अगला है दोस्तों, the candidate will be permitted to appear written examination only after their credential are verified by centre officials, ठीक है। चलिए अगला है मोर मोबाइल फोन्स वगैरह, camera, electronic gadgets, sports watch, ये सब आप लोगों को बैन है, ये सब लेकर नहीं जाना है, ये सब तो पहले से भी आप लोग जानते हैं। अगला है दोस्तों, candidate will not permitted to leave the examination hall, यानी एग्जाम होते समय या एग्जाम एग्जाम खत्म होने के पहले आपको जो है बाहर निकलने का जो है परमिशन नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा नो टी ए डी ए, यानी आपको आने जाने का खर्चा, ट्रेवलिंग पास वगैरह कुछ भी नहीं दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें थी जो आपको लेकर जानी है साथ में, ठीक है दोस्तों, और ये सारे कार्य करने होंगे। इसके अलावा दोस्तों कई दोस्त पूछ रहे थे कि कैसे जाना होगा, तो इस पर मैं एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। इसके अलावा वहाँ पर ठहरने की व्यवस्था, तो अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं इस पर भी वीडियो बने तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि सर इस पर भी वीडियो बनाए, कैसे हम लोग पटना वगैरह या जहाँ से भी आप लोग जाना चाहते हैं कैसे वहाँ से हम लोग पूसा यूनिवर्सिटी तक पहुँचे या फिर कहाँ ठहरने की व्यवस्था है, सारी चीज़ें मैं जो है आप लोगों को बता दूंगा यदि आप लोग कहिएगा तब, ठीक है दोस्तों। क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी अब इसको खत्म किया जाए, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इसके अलावा आप लोगों को जो है आप बैग वगैरह लेकर जाते हैं दोस्तों, तो उसका रखने का इंतजाम वहाँ पर नहीं है, ठीक है, आपको बाहर ही फेंकना पड़ता है। मोबाइल बैग ये कोई भी अंदर आपको जाने नहीं देंगे, बाहर कहीं भी फेंकना पड़ता है, जो काफ़ी रिस्की होता है। आपका मोबाइल महंगा वाला होता है तो भूलने का डर होता है, ठीक है। तो इसकी भी व्यवस्था आपको खुद करनी होती है कि कहाँ आपको अपना सामान लगेज वगैरह जो भी लेकर आ रहे हैं, कहीं से भी आ रहे हैं, दूर से अपने साथ जो भी लेकर आ रहे हैं वो कहाँ रखना है, ठीक है दोस्तों। ये सारी व्यवस्था खुद से करनी होगी, ठीक है। तो इसका भी आप लोग ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आप लोगों को जो भी प्रॉब्लम होगा हमें कमेंट कीजिएगा, आपके कमेंट का जवाब देंगे और जवाब से भी नहीं होगा तो उस पर वीडियो बनाकर आपको बताएंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई सोच के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.